हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका गुलेरिया स्टडी पॉइंट क्लासेस में। मैं Shivam sharma. Students, class 10th के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो किसी भी स्टेट के हों, उत्तराखंड के हों या अदर यूपी स्टेट के हों या किसी भी स्टेट के हों, इंडिया में बिलोंग करते हैं ना, तो अगर वहाँ एनसीईआरटी पैटर्न आपका चलता है, अगर आप एनसीईआरटी पैटर्न्स आपके स्कूल में चलता है या एनसीईआरटी पैटर्न आपको फॉलो किया जाता है, आप किसी भी जगह पर रहते हो इंडिया में, पर जब आपके यहाँ एनसीईआरटी पैटर्न फॉलो किया जाएगा तो एनसीईआरटी ने क्या किया है, इस बार अपनी बुक में पूरा चेंजेस कर दिया है, काफ़ी चैप्टरों को रिड्यूस कर दिया गया है, कुछ चैप्टर कुछ चैप्टर से कुछ कुछ टॉपिक को रिड्यूस किया है। तो आज जो है इस वीडियो में बात करूँगा Class 10th का जो साइंस की बुक है उसमें से कौन कौन से चैप्टर आपके रिड्यूस कर दिए गए हैं, चाहे वो किसी भी बोर्ड से हो, सीबीएसई, उत्तराखंड बोर्ड, एनसीईआरटी पैटर्न जहाँ फॉलो करते हैं वहाँ वहाँ दिल्ली हो, कोई भी जगह हो, हर जगह पे ये बुक अवेलेबल रहेंगी। यानी हर बुक जो नया पैटर्न एनसीईआरटी ने लॉन्च किया है पूरे ऑल इंडिया में चल रहा है ये, तो उसके लिए उन्होंने क्या करा है, सिलेबस में बहुत ज़्यादा कटौती कर दी है, यानी रिड्यूस कर दिया है सिलेबस को बहुत ज़्यादा। तो आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि Class 10th का जो साइंस का है वो कौन-कौन से चैप्टर, कौन-कौन से टॉपिक आपके रिड्यूस किए गए हैं, किन-किन चैप्टर को पूरा कम्प्लीटली रिड्यूस कर दिया गया है। तो वीडियो को लास्ट तक कम्प्लीटली पूरा देखिएगा ताकि आपको एक एक कॉन्सेप्ट अच्छे से कंप्लीट क्लियर हो जाए कि हाँ हमारे कौन-कौन से टॉपिक रिड्यूस हुए हैं। इस वीडियो के अंदर मैंने उन टॉपिक्स को रखा है जो आपकी बुक से हटा दिए गए हैं, रिड्यूस कर दिए गए हैं, और इसके बाद जो साइंस का मैं वीडियो अपलोड करूँगा उसके अंदर मैं आपको वो बताऊँगा कि आपके कौन-कौन से चैप्टर आएंगे। ठीक है, इसमें जो वीडियो में है ये रिड्यूसिंग वीडियो है, यानी रिड्यूस जो चैप्टर आपके वो चैप्टर हैं, इन चैप्टर को छोड़ के जो आपकी चीज़ें बचेंगी वो सब आपकी आएंगी, आप इन चीज़ों को देख लीजिएगा। ठीक है, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इसी तरीके का अपडेट आपको मिलता रहे। तो देखिए, किसी भी बोर्ड के मैंने यहाँ लिखा भी है, आप साफ-साफ देख सकते हैं, NCERT text book reduces syllabus 2023 and 24, यानी ये 2023 से ही इसको लागू किया गया है। तो आप देखें Class 10 साइंस विज्ञान, यानी हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ मैंने, सीबीएसई बोर्ड हो, उत्तराखंड बोर्ड हो, या जहाँ पे एनसीईआरटी बुक को क्या किया जाता है, आप देखेंगे यहाँ पे जहाँ पे एनसीईआरटी बुक को फॉलो किया जाता है, चाहे वो कोई सा भी स्टेट हो, वहाँ पे ये सिलेबस लागू किया जाएगा। सबसे पहले उसकी बात करें तो आप देखेंगे साइंस का आपका जो फिफ्थ चैप्टर है, जिसको आप पीरियडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स के नाम से पढ़ते हैं, वो चैप्टर आपका पूरा कंप्लीटली क्या है, डिलीट हो चुका है। वो चैप्टर आपका क्या हो गया, पूरा कंप्लीटली डिलीट हो गया, यानी फुल चैप्टर, यानी फुल चैप्टर का मतलब पूरा चैप्टर आपका डिलीटेड है। नेक्स्ट टॉपिक की अगर हम बात करें, नेक्स्ट टॉपिक को आप देखेंगे हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है, इसमें से क्या है, आपके कुछ कुछ पॉइंट्स को लिया गया है जिनको आपके सिलेबस से क्या किया गया है, हटा दिया गया है। अब उनके मैं नाम आपको पढ़ पढ़ के बताता रहूँगा और आप उन टॉपिक्स को अपनी नोटबुक में या कोई आप पे एनसीईआरटी की बुक है तो उसमें टिक कर लीजिए। बुक अगर आपके पास अभी अवेलेबल है तो हैंड टू हैंड उसमें क्रॉस का साइन लगा के उसको कट कर दीजिए, चाहे इंग्लिश मीडियम हो चाहे हिंदी मीडियम हो, चैप्टर के नाम से आप समझ जाएंगे कि इस चैप्टर से ये टॉपिक हट चुका है। ठीक है, क्योंकि बुक के अंदर चाहे हिंदी मीडियम की भी होगी तो भी उसमें टॉपिक के नाम इंग्लिश में दिए रहते हैं। ठीक है, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखेंगे आगे आप चैप्टर नंबर 9 पे हम बात करेंगे।
लिखा है chapter number nine heredity and evolution में आपका चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन जो वाला जो टॉपिक है, ठीक है, वो आपका हट चुका है। Origin of life on earth, earth पे लाइफ कब प्रारंभ हुई या लाइफ का शुरुआत, ये जो आपका टॉपिक होगा हिंदी और इंग्लिश दोनों में देख सकते हैं आप, ये टॉपिक आपका हट चुका है। How do fossil from layer by layer, ठीक है, ये टॉपिक आपका हट चुका है। मॉलिकुलर फाइलोजेंसी जेनी सॉरी वो आपका हट चुका है। इवोल्यूशन आपका हट चुका है, इवोल्यूशन आपका नहीं आएगा। अब आगे देखेंगे एक्वायर्ड एंड इनहेरिटेड ट्रेट्स, ये आपका हट चुका है। स्पेशियन हट चुका है, यानी स्पीसीज से रिलेटेड जो था। इवोल्यूशन एंड क्लासिफिकेशन आपका हट चुका है। ट्रेसिंग एवोल्यूशनरी, ठीक है, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप आपका ये हट चुका है। फॉसिल्स आपका हट चुका है। एवोल्यूशन बाय स्टेजेस ये आपका हट चुका है, ठीक है। आप यहाँ देखेंगे evolution should not be equated with progress, ये आपका हट चुका है। ह्यूमन इवोल्यूशन, ये टॉपिक आपके हट चुके हैं। इन टॉपिक्स को आप ध्यान से देख लीजिए, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं, आराम से स्क्रीनशॉट खींच के आप मैच कर लीजिएगा। देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको। आगे हम बात करेंगे इलेवन चैप्टर। देखिए अभी कौन कौन से चैप्टर आपके हटे, फिफ्थ और नाइन्थ। अब आ जाते हैं आप सीधे इलेवन चैप्टर पे आएंगे, ह्यूमन आई वाले चैप्टर पे। ह्यूमन आईज में आपके कौन कौन से टॉपिक हटे हैं मैं आपको बता देता हूँ। Human eye and the colourful world वाले में चैप्टर नंबर इलेवन है आपका, ध्यान से देखिएगा। डैमेज टू और malfunction of any parts of the visual system, ठीक है, ये टॉपिक आप पढ़िएगा, कहीं पे आपका लिखा होगा। इस टॉपिक को क्या कर दिया गया, हटा दिया गया है। Why do we have two eyes for vision and not just one, ठीक है, ये टॉपिक आपका होगा। इस टॉपिक को भी आप देख लीजिएगा, ये भी कहीं ना कहीं आपके दिया हुआ है, इस टॉपिक को हटा दिया गया है। Colour of the sun at sunrise and sunset, यानी जो आपसे पूछा जाता था कि सन के उगने उगते समय और सन के डूबते समय, यानी सनसेट और सनराइज के समय सन का कलर कैसा दिखाई देता है, वो लाल क्यों दिखाई देता है, इस तरीके के जो क्वेश्चन थे वो आपके हट चुके हैं। आप देखेंगे ट्वेल्थ चैप्टर में इलेक्ट्रिसिटी की बात करेंगे, flow of charge inside a wire, यानी किसी वायर के अंदर चार्ज फ्लो करते हैं, ठीक है, इससे रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स है आपके सब हटा दिए गए हैं इलेक्ट्रिसिटी से। अब यहाँ बात करेंगे हम थर्टीन चैप्टर की, जो थर्टीन जगह को ट्वेल्व चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी से flow of charge inside a wire, ये टॉपिक आपका हट चुका है। अब थर्टीन वाले चैप्टर की बात करेंगे जिसका नाम है magnetic effects of electric current, जिसमें आप देखेंगे क्या है, माइकल फेराडे, इलेक्ट्रिक मोटर, ठीक है, माइक्रो, माइक्रो, माइकल फेराडे के जो लॉ थे, इलेक्ट्रिक मोटर है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन आपका हटा दिया, इलेक्ट्रिक जनरेटर, ये चार टॉपिक आपके बिल्कुल रिड्यूस कर दिए गए हैं। कौन से चैप्टर से, magnetic effect of electric current वाले से। अब आप देखेंगे आपके जो मेन दो लास्ट वाले चैप्टर बचे हैं, सोर्स ऑफ एनर्जी पूरा चैप्टर आपका डिलीटेड है, sustainable management of natural resources ये पूरा चैप्टर आपका क्या है, डिलीट है, यानी ये पूरे चैप्टर आपके क्या कर दिए गए, हटा दिए गए हैं। इन पांच चैप्टरों, छः सॉरी छः सात चैप्टर जो भी आपके देखेंगे, five nine eleven twelve thirteen and fourteen fifteen, यानी सिक्स चैप्टर जो हैं आपके लगभग, ये सिक्स चैप्टर को क्या कर दिया गया, आपके सिलेबस से रिड्यूस कर दिया गया है। चाहे NCERT बुक कहीं की भी हो, यानी आप इंडिया के किसी भी स्टेट में रहते हो, ठीक है, जहाँ पे एनसीईआरटी बुक चल रही है, चाहे वो आपका गवर्नमेंट स्कूल हो चाहे आपका प्राइवेट स्कूल हो, सब जगहों पे ये Reduce Syllabus जो है लागू कर दिया गया है। इसी के अकॉर्डिंग आपका क्या बनाया जाएगा, बोर्ड का पेपर बनेगा। और एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, टेंथ के बोर्ड को हटाया नहीं गया है, उनमें इम्प्लीमेंट किया गया है, उनमें सुधार किया गया है, ठीक है। उसका वीडियो अगर आपको देखना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो आपको मिल जाएगा, तो उसको भी आप देख सकते हैं कि नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग क्या कहा गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे ही आपके लिए कोई अपडेट आता है मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.